जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। साउथ वर्सेस बॉलीवुड, जब से बाहुबली ने पूरी दुनिया में अपना नाम बनाया है तब से ही एक टर्म बार बार हमको सुनने के लिए मिलता रहता है। इसमें बॉलीवुड और साउथ की मूवीज़ का लगातार कंपैरिजन होता है, लगातार ये देखा जाता है कौन सी movie किस पे अच्छा कर रही है। और यहाँ पर सबसे बड़ी विडंबना बॉलीवुड के लिए ये बन चुकी है कि हाल के समय में जितनी भी साउथ की मूवीज़ रिलीज़ हो रही हैं उनमें से अधिकतर बॉलीवुड के ऊपर भारी पड़ रही हैं। उसमें भी फिर kantara जैसी जब मूवीज़ आ जाती हैं तो फिर सब लोग अपना सर ही पकड़ लेते हैं बॉलीवुड में। क्यों? kantara ऐसी movie है जो कि 15 करोड़ रुपए के बजट में बनी थी और 15 करोड़ रुपए के बजट में बनने के बावजूद इस movie ने जो कलेक्शन करके निकाला है वो कलेक्शन पहुंच गया है 300 करोड़ रुपए के पार। मतलब कि इस movie ने अपने बजट से करीब करीब 20 गुना से ज़्यादा कलेक्शन करके निकाला है, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ी उपलब्धि है। लेकिन इसको इस तरीके से भी देखना चाहिए कि क्या इस movie में ऐसा कुछ था जिसके कारण से कि ये 20 गुना कलेक्शन कर पाई अपनी लागत से। तो भाई सीधी सी बात है, सुई आके अटक जाती है कंटेंट के ऊपर कि भाई आखिर में साम दाम दंड भेद सब लगा लो, लेकिन आखिरी में अगर कंटेंट आपका अच्छा नहीं है तो आपकी movie कितना ही खिंच पाएगी। ब्रह्मास्त्र के बारे में काफ़ी ज़्यादा तारीफें हुई थी, लेकिन आज तक ब्रह्मास्त्र का जो बॉक्स ऑफिस कलेक्शन है वो पूरी दुनिया के लिए एक रहस्य बना हुआ है कि भाई आखिर इसका बॉक्स ऑफिस कलेक्शन का हुआ क्या है। और सबसे बड़ी बात जो इस बात को सपोर्ट भी करती है कि इसका कलेक्शन किसी को पता नहीं है, कि आप देखेंगे कि kgf के बाद kgf 2 बनना तुरंत शुरू हो गई थी। इवन पी एस वन के साथ साथ ही पी एस टू को भी शूट कर लिया गया था, वो भी छोड़िए, पुष्पा के बाद पुष्पा द रूल का भी शूटिंग शुरू हो चुकी है। लेकिन ब्रह्मास्त्र पार्ट 1, जिसमें कि ऑलरेडी बताया जा चुका है कि एक ट्रायोलॉजी होने वाली है, उसके बावजूद अभी तक इसके दूसरे पार्ट को लेकर कोई चर्चा होना शुरू नहीं हुई है। ऐसे में एक्टर yash ने क्या कुछ कहा है साउथ वर्सेस बॉलीवुड को लेकर, जरा जान लेते हैं। पिछले कुछ सालों से हर तरफ साउथ की फिल्मों का ही डंका बज रहा है। जहां बॉक्स ऑफिस पर साउथ की फिल्में धड़ल्ले से बम्पर कमाई कर रही हैं, तो वहीं बॉलीवुड की फिल्में फुस साबित हो रही हैं। पर कुछ साल पहले ऐसा नहीं था। तब हर तरफ बॉलीवुड की फिल्में छाई थीं और साउथ की फिल्मों को hindi में डब करके टीवी पर दिखाया जा रहा था। उस समय लोगों को कन्नड़ से लेकर मलयालम, तमिल, तेलुगु भाषा की फिल्मों में दिखाया जाने वाला एक्शन समझ नहीं आता था। kgf स्टार yash की भाषा में कहें तो लोग तब साउथ की मूवीज का मजाक उड़ाया करते थे। yash ने हाल ही में India Today कॉन्क्लेव में साउथ फिल्मों की सफलता और फ्लॉप होती बॉलीवुड की फिल्मों पर बात करी। उन्होंने बताया कि नॉर्थ में पहले साउथ की फिल्मों को किस नजरिए से देखा जाता था। yash के मुताबिक एस एस राजमौली ने फिल्म बाहुबली से सब कुछ बदल दिया और तभी से साउथ की फिल्मों को नॉर्थ में भी सम्मान की दृष्टि से देखा जाना शुरू हो गया। yash ने कहा कि 10 साल पहले नॉर्थ में hindi में डब की हुई साउथ की फिल्में बहुत पॉपुलर थी, लेकिन शुरुआत में इन फिल्मों को लेकर यहाँ के लोगों की अलग-अलग धारणाएं थी। लोग तब साउथ की फिल्मों का मजाक उड़ाते थे। लोग कहते थे कि साउथ की फिल्में किसी चैनल पर आ रही हैं, ये क्या एक्शन है, सब के सब बस इधर से उधर उड़ रहे हैं। लेकिन धीरे-धीरे लोगों ने इसे पसंद करना शुरू कर दिया। उन्होंने इसे भी एक आर्ट फॉर्म समझना शुरू कर दिया। yash ने आगे कहा कि तब प्रॉब्लम ये थी कि हमारी फिल्में कम रेट में बिकती थी और उनकी डबिंग बहुत ही ज़्यादा ख़राब की जाती थी। उन्हें बहुत ही ख़राब तरीके से और मतलब कहना चाहिए फनी नामों के साथ प्रेजेंट किया जाता था। मेरे साथ भी ऐसा हुआ, लोग मुझे रैम्बो सर और ग्रेट लायन बुलाने लगे थे। मैं तब सोचता था कि ये लोग आखिर किस बारे में बात कर रहे हैं, लेकिन अब लोग साउथ की फिल्मों को समझने लगे।
जाहिर सी बात है, yash ने साउथ फिल्मों को मिल रहे प्यार और सम्मान क्रेडिट ss Rajamouli को दिया। उन्होंने कहा कि लोगों ने हमारी डब की हुई फिल्मों को समझना शुरू किया, इसका क्रेडिट ss Rajamouli sir को जाता है। अगर आपको एक पत्थर तोड़ना है तो लगातार कोशिश करनी होगी। बाहुबली से हमें वो रास्ता मिला। kgf को उसके बाद एक अलग सोच के साथ बनाया गया था। इसे किसी को डराने के लिए नहीं बल्कि इंस्पायर करने के लिए बनाया गया था। लोगों ने अब साउथ की फिल्मों पर ध्यान देना शुरू कर दिया। yash वैसे भी कन्नड़ फिल्मों के सुपरस्टार हैं, लेकिन पैन इंडिया रिलीज हुई फिल्म kgf 1 और kgf 2 ने उन्हें एक बड़ा स्टार बना दिया। kgf 2 साल 2022 की अब तक की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म है। साउथ की अन्य फिल्में भी रिलीज होने पर आसमान छू रही हैं। हाल ही में रिलीज हुई कन्नड़ फिल्म kantara ने तो कमाल ही कर दिया। ऋषभ शेट्टी की यह फिल्म आज कन्नड़ सिनेमा की अब तक की दूसरी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली movie बन गई है। इस साल की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली movie की बात करें तो अभी भी kgf 2 ही है। तो ऐसे में अलग-अलग जगहों से अब जबकि इस तरह की बातें आने लगी हैं तो सीधी सी बात है, सबके सब इस बारे में चर्चा कर रहे हैं कि भाई आखिर यहाँ पर चल क्या रहा है। क्योंकि आप देखिए साउथ की मूवीज़ लगातार ताबड़तोड़ कमाई कर रही हैं और ये वाकई में किसी उपलब्धि से कम नहीं है। आप लोगों का इस बारे में क्या कहना है मुझे comment करके ज़रूर बताइएगा। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।